हेलो डियर कैसे आप सब मैं रोज दिमार आप देख रहे हैं रोज दिमारसी चैनल और आज हम आपको लेगा है चिलर प्लांट के अंदर हमारी आज की वीडियो रहेगी वह रहेगे कि हमारी चिलर की सर्कूलेशन कैसे होता है चिलर की साइकिल कैसे होती है यह कैसे काम करता है इन सब के बारे में आज हम बात करने वाले हैं और उससे पहले हमको उता दूँ आज हम इसके साथ साथ आपको completely आपको वोच भी कराएं हैं completely आपको दिखाएंगे भी कि हार एक किमेंट कहां लगा होता है किस प्रकार साइकल मूव करती है क्या कि इसके अंदर सेफ्टी होते हैं यह सब चीजे हम आपको बताने वाले हैं चले हम स्टार्ट करते हैं हमारे आज के वीडियो जो हमारे टोपिक है चिलर साइकल देखि हमारा क्या काम करता है अब जो हमारा कंप्रेसर है कि यह मारा है कंप्रेसर कौन सा कंप्रेसर है यह कंप्रेसर सेंट्रिफूगल कंप्रेसर सेंट्रिफूगल कंप्रेसर चिलर प्लांट में क्यों लगा जाते हैं क्योंकि इनको टी आर कैपेस्टी होती है बहुत जादा होत करने के लिए सात में लगे होता है मौटर यह मौटर है 600 mistaken क्योंकि मॉट्रगम काउंट और C संपाउर में अप सेंट्रिट्रिफूकल कंप्रेसर महारा क्या करता है हमारी यह जो लाइन है यह चिलर होता है जिसको गिदा है would यहां सिवको क्या करता है high pressure high temperature में Convert करके इसको यहां से किसके अंदर बेंस था है condensed है condensed हमारा सेल एंट ट्यूब टाइप मतलई इंदर होतге है अब इसके अंदर जाती है तो उसको वेपर से लेकड te चेंज करने के लिए हमारा कंडेंसर लगा जाता है जो कि हमारा कंडेंसर है वाटर कूल टाइप और वाटर कूल टाइप तो इसके साथ हमारा लगता है कुलिंग टावर तो कुलिंग टावर का पानी इसके अंदर सर्कुलेट होता है मैं आपको दिखाना चाहिए पानी कहां स एकल जाएगा इसपन इस पॉपानि के एंट्र yogi वो नीचे एशने होगी इसे अंदर सेटी वी लगए होती है जैसी हमारा है इस होता है इस फुलों स्विच का मतलब क्यों होता है जैसी हमारा कंड़ेंसर का पानी इस फ्रॉख सीच से टकर घर तो इसको क्या करें सप्राइब और रखेगा लेकिन जैसी प्रेसर मार डाउन हो जाएगा तो फ्लोव स्वीच कमप्रेसर को कमाड देगा इसको बंद करने के लिए एक सेफटी के रूम में फ्लोव स्वीच लगाया जाता है तो यहां पर हमने बात की हमारा जो कंडेंसर है अ अमारे रेहजन जाता आगे एक्सपेंशनवालण बुद ट्रेयर मे अब यहां से और लिक्विडेंशन यहां से हमारा लिऌक वीडेज रेहजन है जो आगे चैसरे में पर न कर चेथे जरा है जात्य है thermosite expansion wall मिलता है जो कि gas को expand करने का काम करता है चले हम आगे देखते हैं यह हमारा है chiller अब यह हमारा जो chiller है यह cell and tube type chiller इसके अंदर भी same क्या होता है cell होता है और tube होती है लेकिन मैं आपको बता दूँ condenser और operator में क्या होता है, दोनो सेल ट्यूबाट टाइप होते हैं लेकिन दोनों opposite होता है condenser में हमारा जो cell and tube type है लेकिन एयोपरेटर में है चैंज वाती है अब यहाँ पर क्या हूआ यहाँ पर हमारा reflecting पूरी तरह से आग़े अब जो पाणिवाले लाइने हैं हो हमारी यह लाइने हैं जो क्या करती है घ焦 हो यह जो चिल्ड वाटर है हमारा इसको बेसा आधा अगे है यह च्यू क्या कुल खरण स आधा मतल़ जो मारा च्छी लगाई गया है कि इस पानिको ठंड़ से पांकट रिए celsius वैसे अकोडिंग टेमप्रेचर इसको कम जादी कर सकते हैं अब इसके अंदर हमारे यहांप त्रोबारा से कूल किया जाता है तो यह सब था हमारा चिलर सर्कूलेशन में और यह सब इसके अंदर होता है लेकिन मैं एक च्छोटी ची और दिखाना जाओंगा इसके अंदर एक सेफ्टी क्या होती है चलिए मैं आपको सेफ्टी भी दिखा देता हूं यह दिखांगे इसमें वो दो हां यह इसके अंदर सेफटी होती है अब सेफटी किसकांट से लगे हैं यह हमारे कंडेंसर का मतलब क्या है अगर भाइद है हमारा जो डिश्चार्ज प्रेसर है डिश्चार्ज प्रेसर कंट्रोल यह पता तो 270 PSAP क्या हो जाता है फट जाती है जिससे क्या होगा हमारा यह हमारा कंडेंसर बलास्ट होने से पहले यह सेफटी फट जाती है और 270 PSAP कब होता है जब हमारा कूलिंट और प्रोपर तरीके से काम ना कर रहा हूं या उसके अंदर पानी ना हो या उसके अंदर होट वाटर ही सर्कुलेट हो रहा हो तो उस चिलरर के अनदर अलग अलग प्रकार से सेफटी होती है आपको सिस्क्र बोक्ष में जाएगे वीडियो जैसे यूप डुल प्रेकिम्यागर के अंदर यूज होती है और यह हमारी आज की वीडियो थी चिलियर सर्कुलेशन की और मैं आसा करूंगा मेरे द्वरा दी गई जानकारी आपको बहुत अच्छी लोगी और प्लीज वीडियो को लाइक एंड शेयर करना भूले एंड थेंक्यों रोच में वीडियो थेंक्यों झाल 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 झाल